दोस्तों, William Shakespeare ने अपनी एक वर्ल्ड फेमस पोएम में एक लाइन कही थी, shall I compare thee to a summer's day. शायद अपनी बिलवेड के लिए या फिर एक ऐसे इंसान के लिए जो बहुत ही लवली था। इस लाइन का मतलब यह है कि क्या मैं तुम्हारा कंपैरिजन करूं या तुम्हारी तुलना करूं गर्मी के एक सुहाने दिन से। हम जानते हैं कि गर्मी के दिन अंग्रेजों के लिए बहुत सुहाने दिन होते हैं, वहां पर ठंड बहुत पड़ती है, इसलिए यहाँ पर शेक्सपियर ऐसा बोलते हैं, क्या मैं तुम्हारी तुलना करूं, क्या मैं तुमको कंपेयर करूं गर्मी के एक सुहाने दिन से। Thou art more lovely and more temperate, लेकिन तुम तो उस गर्मी के दिन से भी ज्यादा लवली हो, ज्यादा टेम्परेट हो। टेम्परेट का मतलब होता है ना ठंडा ना ही गर्म। हमें ऐसे दिन बहुत पसंद होते हैं जो बहुत सुहाने होते हैं, ना ठंडे होते हैं ना गर्म होते हैं। तो शेक्सपियर यहाँ पर उस खूबसूरत इंसान को बोलते हैं कि तुम तो उस गर्मी के दिन से बहुत अच्छे हो, बहुत लवली हो, बहुत टेम्परेट हो। Rough winds do shake the darling buds of May. Rough winds do shake, rough winds का मतलब है दोस्तों तूफानी हवाएं, रफ हवाएं हिलाकर रख देती है। Do shake का मतलब हिलाकर रख देती है। The darling buds of May, मई के सीजन में जो खूबसूरत खिली हुई कलियां होती है उनको बुरी तरीके से शेक कर देती है, हिलाकर रख देती है। मई में जो रफ हवाएं चलती है ना, तूफानी हवाएं, रफ विंड्स, वो हिलाकर रख देती है। बर्ड्स का मतलब होता है कलियां। एंड समर्स लीज, और गर्मी का पट्टा, लीज का मतलब पट्टा, जो लीज पर लेते हैं ना हम चीज, hath all too short a date, वो बहुत ही कम समय के लिए होता है, मतलब गर्मी बहुत ही कम समय के लिए आती है। इस लाइन का मतलब यह है। सम टाइम, और कभी-कभी, too hot the eye of heaven shines. यहाँ पे आई ऑफ हेवन किसको कहा गया है? सूरज को। तो सूरज आई ऑफ हेवन बहुत तेज शाइन करता है, यानी आग बरसाता है गर्मी के मौसम में। कभी-कभी तो ऐसा भी होता है कि सूरज बहुत आग बरसाता है गर्मी के मौसम में। एंड ऑफन, और अक्सर, ऑफन का मतलब अक्सर, और अक्सर ऐसा भी होता है इस गोल्ड कॉम्प्लेक्शन डिम्ड, कि उसका गोल्ड कॉम्प्लेक्शन जो है सूरज का वो डिम हो जाता है। कभी-कभी तो सूरज बहुत ज़्यादा शाइन करता है, कभी-कभी उसका गोल्ड कॉम्प्लेक्शन डिम हो जाता है। और आगे शेक्सपियर बड़ी कमाल की लाइन बोलते हैं दोस्तों, नोट करना, इसको लिख लेना। And every fair from fair sometimes decline, कि, कि कभी ना कभी अच्छे से अच्छे दिखने वाली चीज डिक्लाइन जरूर होती है, कि हर खूबसूरत से खूबसूरत चीज का अंत जरूर आता है। यहाँ पे फेयर फ्रॉम फेयर का मतलब है खूबसूरत से खूबसूरत, समटाइम मतलब कभी ना कभी, डिक्लाइंस मतलब खत्म होती है।
बाय चांस या तो बाय चांस या तो बाय चांस ऐसा हो जाएगा, और नेचर चेंजिंग कोर्स या फिर नेचर खुद उस चीज़ को चेंज कर देगा। क्योंकि हर एक खूबसूरत चीज़ का अंत ज़रूर होता है, चाहे वो बाय चांस हो या फिर नेचर उसको चेंज कर दे। लेकिन यहाँ पे शेक्सपियर एक चीज़ और बोलते हैं, उस खूबसूरत नौजवान को या खूबसूरत लड़की को जिसकी वो तारीफ कर रहे हैं, कह रहे हैं but thy eternal summer shall not fade लेकिन ये तुम्हारी खूबसूरत गर्मी जो है, ये कभी ख़त्म नहीं होगी। ये अटर्नल है। अटर्नल का मतलब जिसको कोई ख़त्म नहीं कर सकता। Nor lose possession of that fair thou ownest और तुम उस चीज़ पर अपना पोजीशन यानी अपनी खूबसूरती पर अपना पोजीशन पोजीशन का मतलब है अधिकार, कभी खोओगे नहीं। जिसको तुम ऑन करते हो ऑस्ट का मतलब जिसको तुम ऑन करते हो, तुम्हारी अपनी चीज़ है वो, तुम्हारी खूबसूरती, उस पर तुम अपना अधिकार कभी खोओगे नहीं। नॉर शैल डेथ और ना ही डेथ ब्रैक दाओ अपने साथ तुम्हारी खूबसूरती को ले जा सकती है। वंडरेस्ट इन his shade अपनी परछाई के अंदर, अपने साय के अंदर तुम्हारी खूबसूरती को डेथ भी नहीं ले सकती है। आगे शेक्सपियर बड़ी कमाल की बात कहते हैं कहते हैं when in eternal lines to time thou growest इस लाइन का मतलब ये है, जो ये लाइंस मैं लिख रहा हूँ तुम्हारे लिए इस पोएट्री के अंदर when in eternal lines in lines के अंदर जो लाइन अटर्नल है, जिसको कोई ख़त्म नहीं कर सकता टाइम के साथ साथ इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ती चली जाएगी, इस पोएम की पॉपुलैरिटी बढ़ती चली जाएगी, और तुम्हारे बारे में लिख रहा हूँ तो तुम्हारी भी पॉपुलैरिटी बढ़ती चली जाएगी। ओवरऑल तुम्हारी खूबसूरती इस पोएम के अंदर ज़िंदा रहेगी। और कब तक ज़िंदा रहेगी ये poetry? So long as man can breathe. जब तक इंसान सांस लेगा, जब तक इंसान सांस लेता रहेगा इस पृथ्वी पर, तब तक। और आईज can see, और जब तक आँखें देख सकेगी तब तक। सो लॉन्ग लिव्स this, तब तक ये पोएट्री जिंदा रहेगी। And this give life to thee, और यही पोएट्री तुम्हें जिंदा रखेगी, तुम्हें जिंदगी दे के रखेगी। तुम मरोगे नहीं, तुम्हारी खूबसूरती मरेगी नहीं, बल्कि इस पोएट्री में जिंदा रहेगी। उम्मीद करता हूँ ये खूबसूरत पोएम आपको समझ में आई होगी दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।